तो जैहिन साथियों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल डीजे सर क्लासेस पर हम लोग वरक्शोप कैलकुलेशन एंड साइन्स वाले पोर्शन में से साइन्स पोर्शन के कुछ आपके जो टॉपिक है यहां पर डिस्कस कर रहे हैं अभी आप देखना के अंदर आपके जो साइन्स वाला पोर्शन है उससे ज्यादा कॉर्शन देखने को मिलते हैं जितने भी रिल्वे के एस्परेंट्स है लोगों के लिए एक लास बहुत इंपोर्टेंट होने वाली है आप देखो आपके वरक्शोप कैलकुलेशन साइन्स में शुरुआती परी बात करूं तो शुरुआती में आपके पास मैथनेमेटिक CC में क्या क्या चप्टर हो रहा है वापे are Pलight क्तेशन आ र्रहा है ड्री कीर्द बातक लिएंशन आ रहा है इसके अलावा आपके पास रहा है प्रेस्पाय ये आपका प्रीट लशन हो गया आपका थर पर वि नंबर से है वो science चाल हो जाती है तो उस science में से topic में आपको पढ़ाऊंगा और साथ में numerical भी करवाने वालों और वो आपने exam hall में करके जानी है जरूर जरूर करके जानी है अभी जो है हम लोग ज्यादा समय नहीं लगाते हैं और फटा फट आपके स्टार्ट करते हैं चैप्टर और आज चैप्टर हम लोग पढ़ने वाले है तो चैप्टर है आपके पास लीवर उत्तो लग लीवर उत्तो लग जड़ा जड़ा तो अपके पास क्या है उत्तो लग तोलक आपके पास क्या है लीवर अब देखना उत्तो लग और लीवर में सबसे पहले हम लोग जो बाते करेंगे ना सबसे पहले बात करेंगे यह आपके पास अब दिना जीएस के अंदर क्या होता है जीएस में आर्मरी आपने थियूरी पढ़िए बात कटम लेकिन यहां पर थियूरी से काम नहीं चलता था अगर आप आपके पास क्या टेक्निकल के अंदर पढ़कर आया हो और इस बुक को पढ़कर आया हो तो उसके पीछे आने के बाद ही चप्टर पढ़ा पढ़ाया माना जाता था और वहां से सवाल आते थे ट्रेड़ स्लेबस में यह वाला स्लेबस भी इंक्लूड है और हम मना नहीं कर सकते कि अगर मालो यहां से कोश्चन आया तो फिर आप बोलो के साथ यह आउट अप स्लेबस नहीं यह आप आपके पास क्या है आगून क्या होता है सबसे पहले हम बाग करते हैं आगून क्या होता है मॉमेंट क्या होता है अभी आप देखना आगून मॉमेंट के बारे में बात कर दो, आगून बेसिकली है क्या, आप देखना, ये कोई बिंदू है, और इस बिंदू को मैं आपके बोलता हूँ कि द्रड बिंदू है, तो को आप हिला नहीं सकते, ये आपके पास जो है, आपका द्रड बिंदू है, जो मैंने माल दिया दृड़बिंदू माल लो, दृड़़ अक्ष्य माल लो ठीक है, अब मैं क्या कर रहा हूँ यहाँ से, यहाँ से small r distance कि आपके पास small r distance यहाँ पर क्या कर रहा हूँ में एक बल लगा रहा हूँ यहाँ पर में एक बल लगा रहा हूँ और यह respectively इस बल की क्रिया रेखा है अगर यहां जो बिंदू है वो इसके साथ रिगिड़ली कनेक्टेड है तो यहां पर मैंने एक धागा बांदा और यहां एक पत्थर लगा दिया तो आपके पास क्या है यहां पर यहां पर यह जो आर है बल की क्रिया रेखा और द्रड अक्ष के बीच की लंवत दूरी है अभी देखो हम आपके मॉमेंट हम आपके आगोन को क्या बोल सकते हैं किसी द्रड बिंदू और द्रड बिंदू से स्मॉल आर दूरी पर इस्थित बिंदू पर आरोपित बल और बल की क्रिया रेखा बल की क्रिया रेखा कि द्रड आपके पास बिंदू से लंवत दूरी का गुनफल जो है इसको मैं represent करूँगा, आपके पास किस से? जिसे मालों यहाँ बात करते हैं अपना आगुन अगुन मोमेंट को represent करते हैं थो से और थो जो होता है वो होता f into r तो आपके पास क्या होता? f into r तो हम यहाँ पर क्या बोल सकते हैं? हम बोल सकते हैं कि द्रड बिंदू, द्रड बिंदू, द्रड बिंदू, द्रड बिंदू, स्लैश, द्रड अक्ष शब्द इस्तिमाल कर सकते हैं, द्रड, द्रड अक्ष, द्रड अक्ष, से, स्मॉल आर दूरी, स्मॉल आर दूरी, तो द्रड बिंदू स्लैश द्रड अक्ष से स्पॉल आर दूरी पर इस्थित बिंदू पर आरोपित बल आरोपित बल आरोपित बल आरोपित बल के रेस्पेक्ट में आरोपित बल तथा बल की क्रिया रेखा क्रिया रेखा बल की क्रिया रेखा तथा त्रड बिंदू के बीच की लंबवत दूरी लंबवत पूरी का गुनन फल लंबवत दूरी का गुनन फल आगून के लंबवत दूरी का गुनन फल आगून पॉमेंट कहलाता है कहलाता है अभी आपको क्या है आगूण का definition clear हो गया होगा क्या आगूण basically होता क्या है आपने क्या बोला किसी भी द्रड बिंदू या द्रड अक्ष से smaller दूरी परिस्ते पी नाम दे दोसको बिंदू पर यदि आप कोई बल लगाते हो तो बल और उस बल की क्रिया रेखा कि उस द्रड अक्ष से जो perpendicular distance आएगा उन दोनों का गुणनफल क्या कहलाएगा उन दोनों का गुणनफल जो है वो आपके आगूण कहलाएगा moment कहलाएगा पात समझ में आगई अले गुरू जी अभी भी समझ में नहीं है यह मरत पात को यही हो जो बिल्कुल खटाक से समझ म में आ जाए अना फटाफट दिमाग में बेड़ जाए आप यूं समझ सकते हो कि जो आगूण है वह कारक है जो किसी वस्तु को द्रड अक्ष के परितर घूमने के लिए आपके क्या है बाध्य करता है इसका मतलब देखो किसी वस्तु के विस्थापन में परिवर्तित करने वाला कारक बल था यह सुर नो किसी वस्तु की आपके अवस्था परिवर्तन में सहायक जो कारक था वो क्या था बल था लेकिन किसी वस्तु को गुनन करने के लिए आपके बात जे करने वाला जो कारक है वो क्या है आगून है बात समझ में आ गया तो वह कारक जिससे कोई वस्तू किसी द्रड अक्ष के परिदह गुनन प्रारण्व कर देती है वो कारक क्या कहलाता है आगून कहलाता है तो reason क्या कहलाता है आपके आगून कहलाता है बात समझ में आ गई आगून के बारे में clear तो यह दूसरी definition है मेरी आगून से रिलेटेट अभी हम second definition की तरफ चलता है यह चीज तो समझ में आगी होगी है अभी formula पर चलेगे अभी फिलाल तो definition clear करते हैं फिर उसके बाद आगे बाद करते हैं क्या उसरे शब्दों में मैं एक बात और बोल सकता हूं कि वह कारक वह कारक कारक जो किसी वस्तु को द्रड़ अक्ष के परितः द्रड़ अक्ष के परितः गूनन में सहायक होता है तो वह कारक जो किसी वस्तु को द्रड़ अक्ष के परितः गूनन में सहायक होता है कि आपके आगून कहला तो अगून कहलाता तो यहां तक चीज़े क्लियर आपको बढ़रा परिता है आपके पास क्या है जो आपके ऐसे लीनियर motion देता है अभी आपके पास क्या आगून के से आपके दूसरी परिभाशा भी क्लियर होगी होगी यहां तक कोई डाउट नहीं आप लोगे दिमाग में अभी आगे बढ़ें अभी आपने बोला कि आपके प्रतीक अगर मैं बोलू आगून का प्रतीक क्या होता है तो आगून का प्रतीक आगून का प्रतीक क्या आपके पास क्या यह है तो इसको बोलते हम टी एच ओ तो तो आगून का प्रतीक आपके तो होता है तो होता है तो अगर हम बात करें तो तो इस एक्विल टू आपने क्या बोला था अभी अभी आपने बोला आरो पित बल यहां पर हम क्या लिखेंगे आरोपित के आपके पास क्या है बल और आपको क्या करना है आरोपित बल को क्या है आपके बल की क्रिया रेखा और द्रड अक्ष के बीच की लंबत दूर तो यह क्या है आपके पास बलकी क्रिया रेखा बलकी क्रिया रेखा अना त्रड त्रड अक्ष के पीच लाम्बिक दूरी लाम्बिक लाम्बिक दूरी यह आपके पास क्या हो जाएगी लाम्बिक दूरी हो जाएगी क्लियर यह आपके पास क्या होगा तो होगा चोटे शब्दों में लिखो भी तो बड़ा डराउने शब्द हो गई है तो थोड़े से छोटे शब्दों में लिखते हैं तो क्या है आपका F into R है अब आप देखना यहां पर हम बात को समझते हैं अगर आपने आरोपित बल जो लगाया है वो किलोग्राम में लगाया है और यह आपके पास क्या है किलोग्राम में लगाया है और उसके परिणाम स्वरूपू जो लांबिक डिस्टन्स पर लगाया है आपके पास मिटर में लगाई है यह आपके पास क्या होगा किलोग्राम म हो सकती है और देखो यह जरूरी थोड़ी हो सकता है किलोग्राम में लगाए हम हो सकता है कि हम लगाएंगे आपके पास आपके पाउंड में हम लगाएंगे आपके पास किसमें पाउंड में यह आपके पास क्या है पाउंड और डिस्प्लेस्मेंट हो जाएगा भया फिट मे हाँ हो जाएगा आपके पास fit में और भी हो सकता है हुने में तो बहुत सारी बाते हो सकती है और क्या बाते हो सकती है एक बात और हो सकती है अब ध्यान से सोचो एक से अगर मैं सोचूंगा एक बात आपके पास क्या और हो सकती है कि मैं फॉर्मिला थोड़ा साइड में कर रहा हूँ हाँ आप देखो तो इस इक्वल टू आपके एफ इन टू आर हो गया इसके लावा किलोग्राम मीटर हो गया यह दूसरा आपके पास चुनेट हाँ इसके बाद हो सकता है कि यह ग्राम में हो ग्राम में हो और जो आपके डिस्प्लेस्मेंट आया है जो डिस्टेंस आया है तो दूरी आई है लांबिंग दूरी वो आपके सेमी में हो यह हो सकती की नहीं हो सकती है हां गुरुजी हो सकती है पका पका हो सकती है फिर तीसरी सिच्विशन यह बन सकती है इसके लावा एक सिच्विशन और बन सकती है अगर बल न्यूटन में दिया होता तो प्री जो है वो मेटर में दिया होती है फिर आपके पास क्या है न्यूट फंसक्नालाबवल की रिखा की उस द्रडः अक्षत से जो लंबत दूरी है वह आपके मेटर में हैं यह ूर्लों यह सब हो सकता है कि नहीं हो सकता है यह क्या है आपके इसी को सबस्क्राइश के सब्सक्राइब इस सब के मुझसे सुनते हैं बड़ा डर भी होता है और आप बताओ यार बोर्ड एक्जाम के प्रिपरेशन में आपने कोई कमी छोड़ी थी कोई कमी नहीं छोड़ी ना घर वालों ने कमी छोड़ी ना आपने छोड़ी स्कूल वालों ने छोड़ी सब ने आपके पास क्या बिल्कुल अपना सो परतिशत लगा दिया था ना और कितने गंबीर थे वे सारे के साथ अब आप बोर्ड एक्जाम में पास भी हो गए हो गए पास अब आप यहां बैठे हो गए क्या मिला अब फिर हम एक आपके ऐसी जगे पर खड़े होए जहां में फिर सिद्ध करना है अपने आपको फिर सिद्ध करना है लेकिन अगर यहां पर तुम पास हुए तो तुम्हें मिलेगा गौर्मेंट जॉब समझे बात को और गौर्मेंट जो आपके साथ साथ यह जो टीका लगेगा यह जिएड़ से दो करोड का टीका होगा अब अगर नोकरी लग गई जो सैलरी मिलेगी तो टोटल जोड़ने ना ग्रेजूटी एमोंट के साथ तो आपका जो ग्रेजूटी एमोंट है उसको समाज में मान और पतिष्ठा बढ़ेगी वह अलग आप बताओ इसके लिए कोई कमी छोड़नी चाहिए क्या हमें किसी भी तरीके की कमी छोड़नी चाहिए क्या भी नहीं चोड़नी चाहिए ना आपको पूरी ताकत जोग देनी चाहिए कि आप देखो जब 10 वी बोर्ड मे आपको मिला कुछ भी नहीं परसेंटेश मिली फिर बाद में आपने दुबारा आपने आपको डिफाइन किया हर जगे पर फिर अपस पड़े आप लेकिन यहां के बाद जो है फिर दुबारा आपको डिफाइन करने की ज़रत नहीं पड़ेगी आप अप एपरूर्मेंट जो आप सेलेक्टेड है तो होश्यार तो हो गई होगा फिर आपकी होश्यारी पर कोई प्रश्ण वाचक चनने नहीं लगाएगा इसका मतलब अब जो है ना अभी हमें और जादा मेहनत करने हैं इसलिए हर चीज को बहुत बारीक से समझना उस पर छोड़े-छोड़े अब बात करें इस जगे पर बात करें यह बैसिकली जो यूनिट होती है यह होती है मीट्रिक प्रणाली में होती है आपके पास है मीट्रिक प्रणाली यह आपके पास किसमें है मीट्रिक प्रणाली में में एमके सिस्टम है हमारी मेट्रिक प्रणाली है मके सिस्टम है जिसको कि और मैट्रिक परनाली और मेरे लार क्यों दिख़ी दिखुरा यह इस्सिस्टम आपके पास है ब्रिटिश परणाली कि आपकें ब्रिटिश परनाली है कि आपकें До Galick क्या है तो ब्रिटिश प्रणाली में जो जो यूनिट है वो ये वाला ब्रिटिश अगर हम बात करते हैं कि आप बताईए ये किसमें है आप बताऊगे ये जो आपके पास यूनिट हमने मैंने क्या है ये अगर के बात करें जिबूकी आप बोलते थे सी-जी-एस EGS Prandali EGS Prandali है यह आपके बाद यह जो है यह आपके पास क्या है यह आपके पास है SI सिस्टम यह है SI सिस्टम system of आपके international unit जो है किसे हम बोलेंगे SI Prandali यह आपके पास SI Prandali है अभी आपके पास clear हो गया उपर formula आपके पास आ चुका है इसके अलावा अलग-अलग यूनिट आ चुकी है यह आपके ऐसा ही प्रणाली में न्यूटन मीटर होगा ठीक है चलो आगे बात करते हैं अपन आगे बात करते हैं यहां तो उताले न आपने अब आप देखना आपसे जो कुशन पूछता है न वो आपसे पूछता है कि बताई आगून की कई क्या होती तो आगून की कई आप क्या बोलते हैं न्यूटन मीटर को जूल में परदर्शित कर सकते हो क्या आप तीन न्यूटन मीटर को जूल में परदर्शित कर सकते हो क्या तेरा आपके पास क्या है जूल को न्यूटन मीटर में परदर्शित कर सकते हो तो मैं एक कॉशन लिख रहा हूँ आपके लिए यहां पर कि आपके पास पहला कॉशन है कि तीन आपके न्यूटन मीट को जूल में बदले हैं पुल में बदले हैं और दूसरा क्वश्चन आपके पास जो है क्वश्चन नम्पर दो आपसे बोल रहा है कि तेरा जूल को आपके न्यूटन पुटन मीटर में परिवर्तित करो यह आपका क्वश्चन पैला क्वश्चन तो क्या है कि तीन न्यूटन मीटर को जूल में बदलो और दूसरा है तेरा जूल को न्यूटन मीटर में परिवर्तित करो अगर आप ट्राई करना चाहरे हो तो ट्राई करो नहीं करना चाहरे हो त दस सेकंड में जवाब देना है नहीं करोगे ना चलो ठेकर नहीं करेंगे अगर आप फ़ड़ा ज्यादा समय देए तो भी सोस्ते करने का अच्छा मेरी बात सुनो आरोपित बल और बल की दिशा में विस्थापन का गुननफल कारे कहलाता है और कारे की एसाई का ही जूल होत अगर मैं बल लूँ तो आरोपित बल क्या होगा न्यूटन में विस्थापन क्या होगा मीटर में तो वहाँ पर न्यूटन इंटू मीटर बराबर आपके पास क्या है एक जूल होगा के नहीं होगा तो इसका मतलब क्या है हम क्या बोल सकते हैं तो इसका मतलब क्या है हम क्य एक जूल के बराबर है एक न्यूटन मिटर जो है वो एक जूल के बराबर है तो इसका मतलब देखना ये दोनों question जो है वो केवल आपको irritate करने के लिए बनाए गये है और हाँ ये question जो है उचे गये है तो अभी आप देखना यहाँ पर हम बात करेंगे उच्टर आएगा तूटीन जूल देखे और यहाँ पर आपके पास क्या होगा तेरा ये respectively हमारा answer हो ये भी हमारा क्या हो जाएगा answer आप समझ में आगई यहाँ तक चीज clear हो गई होगी तो moment क्या होता है moment की unit क्या होती है इसके रिलेशन पर क्या बात करेगा इसके लावा आपके formula क्या होगा ये समझ में आना है अच्छा आप देखो उपर जो आपने आगून को परिभाशित किया है इसे हम क्या है प्रथम आगून भी बोलता है इसे हम क्या बोलेंगे वस्तुपर आरोपित प्रथम आगून के रूप में भी परिभाशित किया जाता है अब जैसे हमने वस्तुपर आरोपित प्रथम आगून की बात करी वेसे ही वस्तुपर आरोपित दुती आगून टो डेश के उपर भी बात करनी पड़ेगी कि सेकेंड टॉर्क का मतलब क्या होता है सेकेंड टॉर्क क्या होता है बोलो यार तुम फिजिक्स पढ़कर आये हुए हो सपढ़ लिए है तो पढ़ लिए तो बताऊ फर्स्ट ओर्क और सेकेंड टोर्क बोले पर्स टोर तो यही था बोले सेकंड और क्या था जो ठीक है अगर नहीं कि यहां तक काफी यहां अब यहां रोक लेते हैं लगला पेज लेते हैं कि यहां तक चीज क्लियर है इसके बाद दिखना आप एक नोट लगा देना उसे बाद क्या करनाएं अपने एक नोट लगा देना उसी वहीं टॉपिक चल रहा है उसके आपको क्या पता होना चीज पेसिकरी आपके पास जो यह आपने आग्वून लिखा प्रत्म आगून की कहते हैं प्रत्म आगून भी कहते हैं आध समझ में आ गई यह आपके पास क्या है फर्स्ट औरक है जो प्रत्म आगून है उसके नीचे में अंडरलेन मर दिया अब आपको पता होना ची दुत्ती आगून basically होगा क्या कि पहला point मैंने यह लिखा दूसरे point पर हम बात करने वाले हैं यह पहला point और यह दूसरा point आप देना आपके दुत्ती आगून basically होता क्या है कि प्रत्म आगून और लांबिक दूरी का गुणनफल जो है वो आपके दुत्ती आगून के रूप में परिभाशित कि जाता है दुबारा बोल रहा हूं कि अगर मैं first torque को दुबारा आपके पास क्या है बलकी क्रिया रेखा और द्रड अक्ष के बीच की लंवत दूरी से गुना कर दूं तो मुझे second torque प्राप्त होगा तो हम क्या कह सकते हैं हम कह सकते हैं कि प्रत्म आगून प्रत्म आगून प्रत्म आगून तथा प्रत्म आगून तथा बलकी क्रिया रेखा बलकी क्या रेखा तथा द्रड अक्ष के बीच की लंवत दूरी कथा द्रड अक्ष के बीच की लंबवत दूरी का उननफल क्या कहलाता है दुतिय आघून कहलाता है कहलाता है अब है कि आपके पास क्या है जो सेकेंट और है इसको हम क्या वह बोल सकते पर शमट्र 001 पर आगर माँद करें तो इसकी कई जो होगी ऊहऊओगी न्यूटन मिटर इसको है क्यों किन sour2 g Gone good जबता है जबता है तो ठो जवाब दो प्रदरश्यत करता है या फिर आपसे कहता है कि दृत्म आगोन और पंधर प्रतर्शित दया। यहीं से पूछा है। अगर आपको फ़ॉटी सी बात और थोड़ी सी धिर्वू के ऊहां पर पे का जवाब देना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी और वहां यह कोश्चन ऐसा लगता कि रहे राम क्या पूछा तो आप देखो यहां पर अगर मैं बात करूँ इस जगे पर तो क्या मैं यह नहीं कह सकता आप देखो यह नहीं कह सकता कि आपके तो डेश डिवेड़ेड़ वई तो अब तो डेश है क्या तो डेश आपके पास है जुति आगूं तो डेश आपके पास क्या है जुति आगूं यह आपके पास क्या है यह आपके पास है प्रत्थम आगूं अब बताओ इन दोनों का अनुपात आप निकालोगे तो डेश और तो इसका वैल्यू आपके पास क्या होगा स्मॉल अगर मैं चार उप्शन देता हूं एक बटा और जीरो या कुछ कह नहीं सकते आप कहां चले जाओगे स्मॉल आर के करद लेकिन जाओगे कब जब इस आर्टिकल को यहां तक पढ़ते पढ़ते वह आये हुआ तो यह चीज आजून, प्रथमशन और दर्ट एश मेरे पास क्या है। जुतिय आजून, प्रथम अगून मतलब यह क्या हगा वन अप्पोण अर्थ होजाए। संहीं बार आपको क्या है? सचुनी बार समझ में आगई। यह तो या तो यह बन जाता है या फिर फिर यह बन सकता है second torque की definition आपके हाथ में आ चुकी है second torque क्या होता है unit जो है वो भी आपके हाथ में आ चुकी है ठीक है अगे बड़े कहना तक चीज़े clear है अरो इसके बाद देखना आगे बादचीत करते हैं अपन अब देखो कर टॉर्क आपने पढ़ लिया है और टॉर्क से उसने question बनाया और उसने simple पूछा कि वट इस दे dimension formula of second torque what is the dimension formula of torque what is the dimension formula of moment तो आपको उसका जवाब देना पड़ेगा yes or no yes बोलो आप में से कौन बच्चा जवाब देगा हाथ खड़ा करना कि moment का dimension formula पुछा है या फिस second torque का dimension formula पुछा है दोनों में से बटा सकते क्या होगा प्रेंटिटर लग जाए बस अब देखना यहां पर हम बात करते हैं और यह चीज में आपके स्लेबस से पड़ाऊंगा इससे ज्यादा उपर नहीं जाऊंगा आपके लेवल से उपर नहीं जाऊंगा जो आपके एक्जाम में हैं बस उसी पर बात करूंगा तब जो आपके डीजी इटी के जो स्लेबस दे रखा है वो वो कवर कर रहे है बस आप देखना यहां पर हम बात करते हैं एक और स्टार पॉइंट की बात करते हैं अब आप देखना अगर वह डाइमेंशन फॉर्मॉला पूसता है डाइमेंशन फॉर्मॉला बेसिकली आगूण आप निकालना चाहते है तो क्या है आपका बलाइप इंटू आपके पास क्या है क्या बोला नहीं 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 आप देखना यह आपके पास के आगून तो आगून आप क्या कह रहे हो आगून आप क्या कह रहे हो कि आपके एफ इंटु आर आफ जो है वह है आपके पास क्या है एफ आपका पास क्या है न्यूटन में आप एफ जो है वह एमे लिख सकते हैं अपन एफ बराबर में लिख सकते हैं और यह आपके पास क्या होगा आर अब आप देना डाइमेंशन फॉर्मला बेसिकली होता क्या है कि फंडामेंटल यूनिट जो होती है उनके प्रतीक चिन्नों की साहिता से व्यक्त जो सुत्र होते हैं उन्हें कहते हैं डाइमेंशन फॉर्मला या और सीधी साधी बात करना चाहो न तो बोले गुरुजी ml t के अंदर जो सुत्र लिखते हैं ml t में उसे डाइमेंशन फॉर्मला कहते हैं कार ओप्शन में ml t आएगा यहां तो आप देखना यहां ml t की अगर मैं बात करूं ml और t यहां m हमारे पास क्या होता है मास होता है और यह आपके के पास क्या यह क्या है मास मेरा यह रहा एक आपके मास नजर आ रहा है अब देखो इसकी बात करते हैं यह acceleration जो होता है ना होता है मिटर पर सेकंड इसक्वाइर एक मिटर यह रहा और यह भाईया जी दो नजर आ रही है यह लें पर सेकंड इसक्वाइर को उपर लेकर जाएंगे सब्सक्रांज एगन उपनाहे है तो आपके माइनस दो हो जाएगा और ये रही आपकी फॉर्म ने करने ही या रखने की कटे यह जरूत नहीं थी अगर आपको थोड़ा सा बिमाना सिखाया हुआ है आपके टीचर ने आपने कमरे पे बेटके दो-चार बार भी बनाया हुआ है बिल्कुल भी याद रखने की तो पतल भी नहीं आ रहा है आएगा तो बना लेंगे नहीं आया तो वाह इसके रस्ते हैं हमारे रस्ते हैं तो यह क्यों जाएगा इसका लाने है तो डुटिय आगून का डिमेंशन फॉर्मला क्या हो जाएगा अप के पास क्या अगर मैं आपसे बोलता हूँ हूं राइक और आजाता है तो यहां पर जो लेंथ है वो तीन हो जाएगी बाकि तो सेम ही रहेगा यह आपके पास M1, L3 और T माइनस आपके पास 2 का dimension formula हो जाएगा आणा आलो आहाँ आहाँ विमा विमा मतलब विमी ए सुत्र हो गया यहां तक तेहरे बात यहां तक तो यह आपके पास क्या हो गया मैंने आपको आगून बताया क्या होता है आगून के बाद आपके क्या है आगून की यूनिट पर मैंने चर्चा किया आपके साथ Conversion पे बात किया पर्स टॉर्क और आपके पास क्या सेकंड टॉर्क इनके डाइमेंशन फॉर्मला पर हमने बात की तो यह एक टॉपिक आपका complete हुआ है इसके बाद हम बात करते हैं आपका नहीं बस रखता है आज के लिए इतना काफी है इसके बाद जो कलकी क्लास में हम discuss करेंगे और करेंगे आपके पास क्या है बल युग मुट तो कलकी छुटि नहीं करना आपना पर्सों की क्लास आपको बहुत भारी पड़ने रशी आज के लिए इतना काफी है बाकी की बाते हम अगली क्लास में करते है तब तक आप भी अपना खयाल रखिए, पढ़िए और याद करिए अगर वीडियो में आफरी तक बने हुए हो तो आपके चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो अब दोस्तों के साथ शेयर करो So much, जै हिन, जै भारत